सो बच्चों, हमने बात कंप्लीट की थी हमारे एक्सियल स्केलेटन तक। एक्सियल स्केलेटन तक बात कंप्लीट की थी, उसमें काफी सारे हमने एक्स्ट्रा पॉइंट्स लिखे हुए थे। जरा एक बार क्विकली उसको रिकैप कर लेते हैं, हमने एक्सियल स्केलेटन में क्या-क्या लिखा था, चलो देखो। सबसे पहली बात, आपके एक्सियल स्केलेटन में कितने बोन्स थे? 80 बोन्स। यस, 80 बोन्स में से skull which included your head and face, and I made you write और mark this important sentence in NCERT, क्या कि ear ossicles are considered as part of the skull. ये याद है सबको? NCERT में ये लाइन हमने मार्क की हुई है, देखो, है ना। हायोइड भी जो है वो पार्ट ऑफ स्कल में ही इंक्लूड किया जाता है। हायोइड बोन देखो, ये हमने मार्क किया है ना, it is U shape bone and included in the skull. तो स्कल के अंदर आपके ये सारे आ गए, पहले कौन से, हेड के, फेस के, ईयर ऑसिकल्स के, हायोइड के, ठीक है। टेक्निकली वो NCERT के हिसाब से आ गया। उसके बाद आता है स्टर्नम, हमारा ये ब्रेस्ट बोन, सिंगल बोन, उसके तीन पार्ट्स हमने देखे थे, manubrium, body, xiphoid process. Ribs हमारे पास कितने पेयर्स थे? 12 पेयर्स थे, जिसमें से 1 to 7, then 8 to 10, 11 to 12 was true, false and floating respectively. Vertebral column, how many bones did we have in total? We had 26 bones, but how many vertebrae in total? याद करो कितने वर्टिब्रे थे जो फ्यूज होके 26 बोन्स बनाए थे? वर्टिब्रे थे 33। कितने वर्टिब्रे थे बच्चों? 33 वर्टिब्रे थे, जिसमें से आपने 26 बोन्स बनाए थे। ये ध्यान में रख लेना, कितने वर्टिब्रे थे फिर से लिख लो यहाँ पे चाहिए तो 33 vertebrae, individual bone is called vertebra, और 26 बोन्स हो जाते हैं। क्या ये बात ध्यान में है सबके? तो यहां तक हमने एक्सियल स्केलेटन की पूरी बात की थी। और सर्वाइकल में मैंने आपको दो इंपॉर्टेंट अलग से पॉइंट्स बताए थे, जो पॉइंट बोला था कि याद कर लेना कि फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा का नाम क्या है। फर्स्ट वाले का नाम क्या था बच्चा लोग? फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा का नाम क्या था? इज कॉल्ड, मैंने इसकी कहानी भी सुनाई थी, क्या नाम था? एटलस। और सेकंड वाले सर्वाइकल वर्टिब्रा का नाम क्या था? एक्सिस। और इन दोनों के जॉइंट्स बनते थे, इनकी वजह से जो जॉइंट्स बन रहे थे उसको हमने येस जॉइंट और नो जॉइंट के नाम से देखा था, ये हमने नोट किया हुआ है। आगे अपन अभी बात करेंगे अपेंडिकुलर स्केलेटन की। हाँ, 13 पेयर मैंने एक्स्ट्रा लिखवा दिया था, 13 पेयर अगर प्रेजेंट होगा अब नॉर्मल है, उसको हम लोग गोरिल्ला रिब्स बोलते हैं रिब्स के लिए, दैट इज फाइन। अच्छा, अब अपेंडिकुलर स्केलेटन में ये अपेंडिकुलर ये वर्ड कहां से आया? अपेंडिकुलर वर्ड कहां से आया बच्चे लोग? तो अपेंडिकुलर वर्ड आया फ्रॉम द वर्ड अपेंडेज। कहां से आया? कहां से आया? Appendage. Appendage which in Latin means podos और poda, which means limbs, feet. आपके हाथ और पैर आपके अपेंडेजेस हैं। Hands and legs are what? Hands and legs are your appendages. कितने हाथ पैर है आपके पास? दो हाथ है, दो पैर है, सही है ना? अच्छा, are they joint to your body और are they continuous with your body? Question को ध्यान से सुनना।
क्या पूछा मैंने? Are they just joint to your body और are they in continuation with your torso? What do you think? Continuous है कि ऐसा अलग हो सकता है इजीली? जैसे आप लोग मस्कीटो या कॉकरोच के विंग्स निकाल सकते हो, किया होगा ना बचपन में सबने, मच्छर पकड़ के उसके विंग्स अलग-अलग किए, है ना, वो आप निकाल सकते हो, अलग कर सकते हो, क्योंकि वो इंसेक्ट है। उसका क्या होता है कि ऐसी बॉडी है और बॉडी के ऊपर ऐसे चिपकाए हुए विंग्स, बरोबर है? क्या हमारे हाथ पैर ऐसे होते हैं कि अलग से चिपकाए हुए? नहीं ना, हमारे हाथ पैर कैसे हैं? कंटिन्यूअस है ना, right? So we are, our appendages are connected to our axial skeleton. समझ में आई बात मैं क्या बोल रहा हूं? Our appendages are connected to our axial skeleton through shoulder joint and hip joint. कौन से दो जॉइंट्स हैं? अपर लिम्ब के लिए कौन सा है? शोल्डर जॉइंट, और लोअर लिम्ब आपके टांगों के लिए, पैर के लिए क्या है? हिप जॉइंट है। हिप मतलब कमर, कमर बोलते हैं ना हिंदी में, hip, H I P, hip, ठीक है। वो तुम लोग की भाषा वाला हिप नहीं है ऐसा, वो यो वाला हिप नहीं रे बाबा। हाँ, तो shoulder joint and hip joint क्या है? ये हमारे जॉइंट्स है बच्चों, जिससे हमारा अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब रिस्पेक्टिवली जुड़ा हुआ है हमारे एक्सियल स्केलेटन से। Everybody understood this? Simple बात। जरा इसको इमेजेस के फॉर्म में देखते हैं। Look at this and appreciate it. ये पार्ट पूरा आपका अपेंडिकुलर स्केलेटन है, आप देख सकते हो, ये जो मैंने रेड में हाईलाइट किया हुआ है यहाँ पे, यस बच्चा party, that is your appendicular skeleton. इसमें आप नोटिस करो, मैं जूम करके दिखाता हूं आपको, आप नोटिस करो, बात ये नहीं कि सिर्फ हाथ है, हाथ के साथ साथ शोल्डर जॉइंट भी लिया है, बोलो हाँ या ना, है कि नहीं? सेम वे यहां पे मैंने लेग के साथ में क्या लिया, ये हिप जॉइंट, ये पूरा जो ये जॉइंट है ये भी लिया हुआ है, हिप जॉइंट, मतलब हिप की बोन, कमर की बोन और शोल्डर की बोन भी मैंने यहां पर इंक्लूड किसमें की, एक्सियल में कि अपेंडिकुलर में? मैंने अपेंडिकुलर में इंक्लूड की है। क्या ये बात क्लियर हुई? तो bones of the limbs along with their girdles. What is this girdle? ये, ये जो शोल्डर जॉइंट और हिप जॉइंट है, इसके लिए आप साइंटिफिक वर्ड, बायोलॉजिकल वर्ड क्या यूज करोगे? रिपीट करो, कौन सा वर्ड यूज करोगे? गर्डल बोन्स। कौन सा, कौन से बोन्स बोलते हैं इनको बच्चा लोग? गर्डल बोन्स। तो इसको मैं बोलूंगा शोल्डर गर्डल, और नीचे यहां पे क्या होगा? हिप गर्डल। यस और नो? इजी टू अंडरस्टैंड, कोई रॉकेट साइंस नहीं, समझ में आ रहा है सबको? बोलो हाँ या ना। Shoulder girdle, hip girdle, easy, simple. Okay, appendicular skeleton में कितने बोन्स है भाई? एक्सियल में 80 थे, टोटल 206 थे, तो अपेंडिकुलर में कितने होंगे? दिमाग लगा लो जरा, 126 बोन्स होंगे, 126 बोन्स हो जाएंगे बच्चों। क्लियर? देखो ऐसा है, शोल्डर गर्डल में आपके पास चार बोन्स है। कितने बोन्स है बच्चों शोल्डर गर्डल में? Four bones, two on either side, दो राइट साइड के, दो लेफ्ट साइड के। समझ में आया? सिंपल है। शोल्डर गर्डल में कोई पूछेगा कितने बोन्स है तो टोटल कितने? चार। ईच साइड पे कितने? दो इधर दो इधर। समझ में आया? बोलो यस और नो। अपर लिम्ब में आपके कितने टोटल? सिक्सटी बोन्स है, thirty on the right, thirty on the left. मतलब आपके लेफ्ट हाथ में, लेफ्ट हाथ में या शोल्डर से चालू करके फिंगर टिप्स तक ये पूरा आपका हाथ है। अच्छा देखो, हिंदी में अपन इसको बोलते हैं हाथ, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में? तो आप इसको कुछ अलग कलाई बोलते हो ना हिंदी में, रिस्ट को, है ना। हर एक पार्ट के अलग नाम है ना, ठीक है। When you say hand technically you mean only this much ना, बट अपन इन जनरल क्या बोलते हैं? दिस, इसको पूरा हाथ बोल देते हैं, हैंड, है ना। वो मिसनोमर है, आपको टर्म भी समझना पड़ेगा, ध्यान से समझना। This entire thing you will call as upper limb. इस पूरे हाथ को क्या बोलोगे आप? क्या बोलोगे? अपर लिम्ब और अपर अपेंडेज बोल सकते हो। ये ऊपर का है आपका अपर आर्म, ये ऊपर का क्या है? अपर आर्म। ये है आपका आर्म, ये है रिस्ट, ये है हैंड और ये है डिजिट्स। फिंगर्स को आप क्या बोलोगे? डिजिट्स, ठीक है। साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी सीखो, ठीक है, क्योंकि जनरली अपने दिमाग में ना गलत टर्म्स होते हैं। हाथ का मतलब ये पूरा हाथ भी बोल सकता है कोई, ये भी बोल सकता है, नहीं, क्लियर बोलो। अच्छा ये पाम है, palm, this is palm, this is the back of your hand, है ना, this is your palm, this is the back of your hand. ये दिखाते हो अपन ज्योतिषी को भविष्य देखने के लिए, पाम, ठीक है। तो अपर लिम्ब वो पूरा हो गया। एक साइड पे कितने बोन है? तीस, तीस और तीस कितने में? सिक्सटी। समझ में आया? हिप गर्डल में टोटल आपके पास दो ही बोन है, तो मतलब दोनों साइड पे कितने में बचा लोग? एक एक, राइट और लेफ्ट पे वन वन, यस। और लोअर लिम्ब में वापस आपके पास है सिक्सटी, यानी कि thirty on the right and thirty on the left. क्या ये बात समझ में आई? तो टोटल sixty plus sixty one twenty plus four one twenty four plus two one twenty six bones हो गए। सिंपल है, काफी इजी कैलकुलेशन 126 बोन्स का। सही बात है, समझ में आ गया सबको? अब समझते हैं कि ईच एंड एवरी पार्ट में शोल्डर गर्डल में क्या क्या आता है, पेल्विक गर्डल में क्या क्या आता है। अच्छा बाय द वे, इसको आप हिप गर्डल को आप पेल्विक गर्डल नाम से जानते हो। किस नाम से जानते हो? पेल्विक गर्डल, ठीक है। The actual technical name should be pelvic girdle, ठीक है। पेल्विक, पेल्विस एरिया बोलते हैं, पेल्विस, ठीक है, पेल्विक गर्डल। चलो अब एक एक करके इसका डिस्कशन करेंगे। तो आपको बेसिक आइडिया समझ में आ गया कि अच्छा अपेंडिकुलर स्केलेटन क्या है, उसके अंदर क्या क्या आता है और कैसे बनता है। तो bones of the limbs along with their girdles make the appendicular skeleton. Each limb has 30 bones. बोलोगे ठीक है। हैंड यानी कि फोर लिम्ब, आप इसको जिसको हाथ बोलते हो उसको मैं अपर लिम्ब या फिर फोर लिम्ब ये वर्ड बोलूंगा। उसको फोर लिम्ब क्यों बोलते हैं, कोई बता सकता है? क्योंकि जनरली हम लोग बोलते हैं एनिमल किंगडम पे सारे जानवर चार पैर पे चलते हैं ना, अपन यूनिक है ना, अपन बाइपीडल है, दो पैर पे चलते हैं। बाकी सारे एनिमल्स कैसे, क्वाड्रिपीडल है ना, गोरिल्ला वगैरह को छोड़ के बाकी सारे जानवर कैसे बच्चों, चार पैर पे चलने वाले। तो उनके जो दो आगे के पैर है उनको फोर लिम्ब बोलोगे, जो दो पीछे के उनको हाइंड लिम्ब बोलोगे। समझ में आ रहा है? फोर मतलब फॉरवर्ड, हाइंड मतलब बिहाइंड। यस और नो? टेक्निकल टर्म सबको समझ में आ रहे हैं क्या? यस और नो? यस। तो आपके हाथ में जो बोन्स हैं, अपर लिम्ब में जो बोन्स हैं, ध्यान से सुनना, जो सबसे बड़ी बोन ये यहां से लेके आपके एल्बो पे ये क्रीज दिख रही है सबको, यहां पे आपको कैमरा में दिखेगी, ये एल्बो में जो क्रीज जहां पे आपका एल्बो बेंड होता है, यहां से लेके शोल्डर तक ये इतनी बड़ी बोन है आपकी, इतनी बड़ी जो बोन है उसका नाम है ह्यूमरस। रिपीट करेंगे, कौन सा नाम है बच्चों? इस बोन का नाम है ह्यूमरस। फिर इस आर्म में यहां पर, मतलब एल्बो से लेके रिस्ट तक यहां पर जो एरिया है, ये एरिया, यहां पर आपके पास दो बोन्स है। दो बोन्स कौन सी है? बाहर थंब की तरफ आपकी है रेडियस, थंब की तरफ जो बोन है उसका नाम क्या है? रेडियस। और अंदर की साइड जो बोन है उसका नाम है अल्ना। क्या नाम है? Radius and ulna. रिपीट करेंगे, ऊपर क्या है? ह्यूमरस, नीचे क्या है? Radius ulna, radius and ulna. उसके बाद आपकी रिस्ट, रिस्ट आती है, ये कलाई, रिस्ट, राइट। रिस्ट के अंदर there are eight different bones. How many different bones बच्चों? How many bones? Eight wrist bones. They are called carpals. क्या नाम है? कार्पल्स। नाउ प्लीज रिमेंबर, मैंने आपको प्लांट किंगडम में कार्पेल पढ़ाया है और ये कार्पल है, इन दोनों में गड़बड़ नहीं करनी। कार्पल मतलब रिस्ट बोन, कार्पल का मतलब रिस्ट बोन, कार्पेल का मतलब, कार्पेल का मतलब गाइनोशियम का दूसरा नाम, गाइनोशियम याद है? प्लांट फ्लावर के अंदर एंड्रोशियम मेल पार्ट होता है, गाइनोशियम फीमेल पार्ट होता है, है ना? तो गाइनोशियम का दूसरा नाम क्या है? कार्पेल है, ठीक है, एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम, ठीक है, ये फ्लावर के अंदर होता है। कार्पेल और कार्पल में गड़बड़ नहीं करना बच्चों, ठीक है। अच्छा, ये हो गए रिस्ट के बोन्स, रिस्ट के। फिर पाम, पाम के अंदर ये यहां पर आपके हथेली में इधर पीछे ये दिखते हैं बोन्स, मालूम पड़ते हैं ना, दिख रहे हो? ये, ये सब टेंडन होते हैं, हर बोन के साथ ना टेंडन होता है, मतलब उसके साथ में ऐसे फाइब्रस टिश्यू होता है। तो ये जो पांच आपके बोन्स हैं यहां पर, दे आर मेटाकार्पल। कार्पल के बाद क्या आता है? पाम के बोन्स दैट आर मेटाकार्पल। और डिजिट्स, डिजिट्स कितने आपके पास? पांच उंगली है, लेकिन हर उंगली में आप देखो यहां पर, आप जब आप काउंटिंग करते थे बचपन में तो पहले वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करते थे। जब आपको ज्यादा काउंट करना है तो आप कैसे करते थे? ये जो खांचे बने हुए दिख रहे हैं आपके उंगलियों में, ये बोन्स बैंड होते हैं जहां पे, वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पे कितने तीन, इस उंगली में कितने तीन तीन, ऐसे सेक्शन दिख रहे हैं। दोज आर कॉल्ड फैलेंजेस। क्या बोलते हैं उनको? दोज आर कॉल्ड फैलेंजेस। तो कोई आपको पूछेगा कि फिंगर्स यानी कि डिजिट्स के बोन्स का नाम क्या है, फिर से पूछ रहा हूं, ध्यान से सुनना। कोई आपको पूछेगा कि फिंगर्स यानी कि डिजिट्स के बोन्स का नाम क्या है, तो आप क्या बोलेंगे? What are the bones of your digits called? They are called बच्चों, they are called phalanges, they are called phalanges. यहां पर अपन अपने हिसाब से देखते हैं। अच्छा, इसको थोड़ा जूम कर दूं आपके लिए, थोड़ा जूम कर दिया, चलो ठीक है ना, दिख रहा है ना जूम करके सबको? देखो अब ये जो बोन है आपकी, ये वाली जिसपे आपको मेरा पाम ये दिख रहा होगा, ठीक है, तो यहां पर सॉरी, हाँ, जो आपको ये बड़ा सा फैन शेप का ये ऐसा हाथी के कान जैसा जो बोन दिख रहा है, इसका नाम क्या है? स्कैप्यूला। क्या नाम है बच्चा लोग? स्कैप्यूला। अगर आप अपनी बॉडी पे फील करना चाहो तो यहां पीछे, ये देखो पीछे आपके शोल्डर के पीछे ये जो हड्डी फील हो रही है आपको, शोल्डर के पीछे देखो, फील करके देखो सब लोग, जहां जहां बैठे हो वीडियो देख रहे हो ना, शोल्डर ब्लेड, यस, क्या नाम है? शोल्डर ब्लेड। अपन इंग्लिश में शोल्डर ब्लेड बोलते हैं, biology में उसका नाम क्या है? स्कैप्यूला नाम है, सही है। अच्छा, उसके बाद ये आगे आगे इधर बोन है, इधर ये दिख रही है कॉलर के पास, जहां पे आपके शर्ट का या टी शर्ट का कॉलर आता है, ये आगे इधर फील हो रही है, देखो बोन फील करो, है ना बोन, है ना, नहीं है तो प्रॉब्लम हो गया, देखो ध्यान से, है कि नहीं है, सब क्या है ना। तो ये जो बोन है आगे आपकी, इसका नाम है क्लैविकल। क्या नाम है बच्चों? क्लैविकल। ये स्कैपुला और क्लैविकल, ये दो बोन मिला के क्या बना? आपका शोल्डर गर्डल बना। क्या बना बच्चे लोग? शोल्डर गर्डल बना, शोल्डर गर्डल बना, है ना। तो दो बोन इधर, कौन सी? राइट साइड की क्लैविकल स्कैपुला, लेफ्ट साइड की क्लैविकल स्कैपुला। एकदम इजी, आगे क्लैविकल पीछे स्कैपुला। क्लैविकल को आप बोलते हो कॉलर बोन। क्या बोलते हो बच्चा लोग? क्लैविकल को बोलते हो कॉलर बोन। ये मैं आपको इंग्लिश के सादे सीधे नाम बता रहा हूं, सिंपल नाम बता रहा हूं, बायोलॉजिकल नाम भी साथ साथ बताते जा रहा हूं। क्लैविकल उसका बायोलॉजिकल नाम है, कॉलर बोन क्योंकि आपके शर्ट की कॉलर आती है, इजी टू अंडरस्टैंड है ना। आ, आपने इसको अगर आप ध्यान से दीपिका पादुकोण को देखो, मतलब उसके आप इंटरव्यूज वगैरह ना, तो उसका ना ये क्लैविकल देखा है बहुत प्रोमिनेंट है। ऐसा कहते हैं ना कि जो बहुत सुंदर फीमेल्स होती है ना, जैसे मॉडल्स वगैरह या एक्ट्रेसेस वगैरह, उनकी ये क्लैविकल बड़ी प्रोमिनेंट होती है। जिस भी लड़की की ये क्लैविकल प्रोमिनेंट होती है ना, उसको ऐसे एक मतलब ब्यूटी ऐसा माना जाता है, इसलिए बहुत लोग इसको ब्यूटी बोन भी कहते हैं। क्या कहते हैं?
क्या कहते हैं? अब तुम लोग अगली बार कभी दीपिका का इंटरव्यू देखोगे या पिक्चर देखोगे तो तुम्हारा ध्यान जरूर जाएगा देखना, है ना। दीपिका पादुकोण है या Kangana Ranaut in that film fashion and all, you seen they are models ना, तो उनके ये क्लाविकल्स होते हैं ना बड़े प्रोमिनेंट होते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि क्लाविकल प्रोमिनेंट नहीं है तो कोई खराब बात है, ऐसा कुछ नहीं है, बट हाँ एक स्टैंडर्ड माना जाता है उसको, ठीक है ना। तो इसलिए नाम आपको मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि आपको वो एमसीक्यू में पूछ सकता है। क्या पूछेगा? Which of the following is called beauty bone. ठीक है बच्चों, तो आंसर क्या है? क्लाविकल। खैर स्कैपुला आपको पता ही है, विंग, शोल्डर ब्लेड, विंग। अगर आप एंजल होते, परी होते, पर, मतलब फेरी वगैरह होते, तो आपके विंग्स कहां लगे होते? यहां ना, पीछे ना, तो इसलिए इसको पीछे विंग बोन भी कहते हैं। समझ में आ रही बात? यस। अच्छा, उसके बाद ये एरो दिख रहा है आपको, ये एरो किसको पॉइंट आउट कर रहा है? ये एरो पॉइंट आउट कर रहा है ह्यूमरस बोन को। किसको पॉइंट आउट कर रहा है ये एरो? ह्यूमरस। कौन सी बोन है? ये वाली, ये जो पूरी बोन है यहां से, ये बहुत बड़ी सी बोन आपको दिख रही है सब लोगों को, ये है ह्यूमरस। ओके, कितनी ह्यूमरस है आपके हाथ में? एक। सेकंड है आपका ये, अभी अंदर की साइड है कि बाहर की साइड है? थंब की तरफ है कि फिंगर की तरफ है? क्या लगता है देख के? <clears throat> क्या लग रहा है? थंब की तरफ है कि फिंगर की तरफ है? मतलब अंदर की तरफ है। कॉमन सेंस लगाओ, आपका शोल्डर कहां है? अंदर की तरफ है ना बेटा, ये स्कैपुला की साइड है ना ये वाला, तो अंदर की साइड हुआ ना, अंदर की साइड वाला। मैं क्यों बोल रहा हूं अंदर अल्ना, ऐसे याद रखना है। क्या? अंदर अल्ना, बाहर रेडियस। समझे कि नहीं समझे? तो ये बोन आपकी कौन सी हो गई? ये बाहर वाली बोन कौन सी हो गई? रेडियस। और ये अंदर वाली बोन पतली वाली कौन सी हो गई? अल्ना। क्या ये बात समझ में आई? फिर से देखो, मैं अल्ना को ट्रेस कर रहा हूं आपके लिए। अल्ना पतली है, दिख रहा है आप लोगों को? अल्ना थोड़ी सी पतली बोन है और रेडियस थोड़ी सी थिक बोन है। नोटिस करो, नोटिस किया सबने? इसके बाद कहां पॉइंट कर रहा है वो? रिस्ट के बोन्स। तो इनके नाम क्या होंगे? कार्पल्स। कितने हैं कार्पल्स? देर आर 8 कार्पल्स। कितने? 8 कार्पल्स। जस्ट आपकी नॉलेज के लिए मैं आपको बता दूं, 8 कार्पल ऐसे लगाए होते हैं, ऐसे स्क्वायर शेप के, ऐसे छोटे-छोटे बोन्स होते हैं, ठीक है, इस तरह से वो लगाए होते हैं, इस तरह से, ऐसे 8 कार्पल आपके अरेंज्ड होते हैं, ठीक है ना। छोटू छोटू बोन होते हैं ये। तो आपकी जो रिस्ट की ये मूवमेंट है ना, आप घुमा पाते हो रिस्ट। आपने देखा धोनी हेलीकॉप्टर शॉट मारता है ऐसे करके पूरा हाथ घुमा के, वो क्यों मार पाता है? क्योंकि उसके कार्पल्स, रिस्ट बोन्स बहुत स्ट्रांग है। आई होप ये बात समझ में आ रही है।
तो आपकी रिस्ट की पूरी की पूरी मूवमेंट जो है वो इस पे। जो लोग वीडियो गेम बहुत खेलते हैं, अगर आप लड़के लोग वो जो वीडियो गेम पबजी वबजी तुम लोग बहुत खेलते हो कोई अगर, हाँ, या प्ले स्टेशन पे गेम खेलते हो तो यहाँ पे दुखता है ना थोड़ी देर के बाद, that is your wrist movement is very high in that. Okay, gamers को बहुत पेन वेन होता है रिस्ट में। Okay, then you have obviously your metacarpals. Carpals के बाद आपके पाम के बोन्स आते हैं, कौन से वो? वो है आपके मेटाकार्पल्स। और लास्ट में आपके डिजिट्स के बोन आ जाते हैं फैलेंजेस। सिंगल होता है phalanx, P H A L A N X. एक होता है फैलिंग्स, बहुत सारे फैलेंजेस होते हैं। अब आते हैं बोन्स ऑफ हाइंड लिम्ब पे। जिस तरह से फोर लिम्ब था वैसे ही हमारा क्या आ जाएगा, हाइंड लिम्ब आ जाएगा। अब आपके लोअर लिम्ब के कौन से बोन्स हैं? तो जैसे अपर लिम्ब में ह्यूमरस फिर रेडियस अल्ना था, वैसे ही लोअर लिम्ब में होता है femur, which is the longest bone in your body. Direct MCQ question बच्चों, पूरी बॉडी का सबसे बड़ा बोन कौन सा? पूरे शरीर में सबसे बड़ा बोन कौन सा? फीमर बोन। कौन सा बोन बच्चों? फीमर। कहां पे? आपके, आपके थाई में। थाई, थाई में एक सिंगल बड़ा सा बोन है, मोटू सा, एकदम बड़ा वाला, ठीक है, that is your femur, F E M U R, femur, thigh, thigh bone, that is the longest bone. जैसे ऊपर रेडियस अल्ना था, वैसे ही यहां पर टिबिया फिब्यूला, यहां पर क्या है? टिबिया फिब्यूला, ठीक है। फिर ऊपर था कार्पल तो नीचे है टार्सल, ऊपर था कार्पल तो नीचे है tarsal, that is in your ankle. ऊपर था मेटाकार्पल अपर लिम्ब में, तो यहां पर क्या होगा? मेटाटार्सल। कितने? पांच। और ऊपर थे फैलेंजिस, तो यहां पर भी है phalanges, that is bones of your digits, that is 14 in number. क्या ये बात समझ में आई? बोलो हाँ या ना। यस बच्चा लोग, यस। अब आप पूछोगे कि सर यहां पर तो सात ही टा-, सात ही टार्सल दिए हैं, तो टोटल तो 29 हो रहा है, है ना। और एक बोन होती है आपकी नी, नी के अंदर, है ना, आपका घुटना बोलते हैं ना हिंदी में अपन, knee, knee cap, that is the biological word for that is patella. क्या नाम है नी कैप का? नी कैप का नाम क्या है बच्चों? पटेला, ठीक है। पटेला नहीं है वो, गुजराती नहीं है वो। <laughs> पटे, पटेला नहीं है, ठीक है, या अरे वो पटेला वैसा नहीं है, patella. The knee cap is called the patella, ठीक है। पटेला के बारे में काफी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पॉइंट है, आगे हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास लोअर लिम्ब के कौन से कौन से बोन्स हो गए? Femur, tibia, fibula, tarsal, metatarsal, phalanges and patella. क्या ये बात समझ में आई? थर्टी बोन्स यहां पे भी हो गए, गिन लो। फीमर, फिर टिबिया, फिब्यूला तीन हो गए, फिर आपके सात क्या हो गए? टार्सल दस, फोर्टीन आपके फैलेंजेस हो गए ट्वेंटी फोर, पांच आपके मेटाटार्सल हो गए ट्वेंटी नाइन और एक आपका पटेला हो गया। तो आपके हो गए टोटल कितने? तीस बोन हर एक लोअर लिम्ब में भी हो गए। बात सही है। तो bones of the leg again if you see femur, tibia, fibula, tarsal, metatarsal and phalanges. Again images में आप देख पा रहे हो ये वाला, ये आपका क्या है? ये इतना बड़ा बोन क्या है? ये है फीमर। ये बड़ा वाला है टिबिया और पतला वाला कौन सा है? फिब्यूला। जैसे रेडियस और अल्ना, वैसे टिबिया और फिब्यूला। समझ में आ रहा है? एक मोटा एक पतला, ये कॉम्बिनेशन सबके दिमाग में बैठा होगा कि ये फिक्स कॉम्बिनेशन, एक मोटा एक पतले वाला। यस और नो? यस बच्चा लोग। फिर आपके एंकल के बोन्स, जैसे यहां पर रिस्ट है वैसे ही नीचे क्या है? एंकल है बच्चा पार्टी, तो that is your metatarsal, ankle के बोन्स और ऑब्वियसली डिजिट्स यानी कि फैलेंजेस। क्लियर हो गई बात? Now as I mentioned a very very important point about the knee cap. Knee cap के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपने अपनी notebook में लिख के रखना है। नी कैप एक स्पेशल टाइप का बोन है जो एक्चुअली टेंडन के ऑसिफिकेशन से बनता है। अब इस स्टेटमेंट को समझना। टेंडन क्या बोला मैंने? फाइब्रस टिश्यू। मैंने आपको एग्जांपल अभी दिखाया ना कि हाथ में आपको ये जो दिखता है ना, ये ऊपर, ये आपके टेंडन्स है। टेंडन क्या है? फाइब्रस टिश्यू है। क्या वो हार्ड टिश्यू है क्या? नहीं, वो फाइब्रस टिश्यू है, रस्सी जैसा है जो बोन्स को पकड़ के रखता है, बस मसल से अटैच करके रखता है। लेकिन इमेजिन करो कि ये जो टेंडन है इसके अंदर धीरे धीरे कैल्शियम जमा होके ये कड़क हो जाए, ये हार्ड हो जाए। ध्यान से सुनना मैंने क्या बोला। I said the tendons will become hardened by deposition of calcium. इसको हम लोग क्या बोलेंगे? ऑसिफिकेशन ऑफ टेंडन। क्या बोलेंगे बच्चों? रिपीट, क्या बोलेंगे? ऑसिफिकेशन ऑफ टेंडन। तो कुछ खास बोन्स आपकी बॉडी में ऐसी होती है जो एक्चुअली शुरुआत में तो सिर्फ सॉफ्ट होती है, टेंडन होता है सिर्फ, और धीरे धीरे वो कड़क होते होते क्या बन जाता है? बोन बन जाता है। ऐसे बोन्स को हम लोग खास नाम देते हैं, क्या नाम देते हैं उनको हम लोग? सेसमॉइड बोन्स। क्या नाम देते हैं बच्चों? We call them Sesamoid bones. तो आपको कोई पूछेगा कि आपका पटेला यानी कि आपका नी कैप कौन सी कैटेगरी का बोन है, तो आप क्या बोलोगे? It is a category of sesamoid type of bone which is formed by ossification of tendon. क्या ये बात समझ में आई? बोलो हाँ या ना। एक यूनिक पॉइंट है नी कैप के बारे में जो आपके NEET के एमसीक्यू के लिए यहां पे मैंने इंक्लूड किया हुआ है। क्लियर? कोई टेंशन नहीं, कोई डाउट नहीं। सेम वे जैसे अपर लिम्ब का देखा था, मैं एरो बताऊंगा, आप बताएंगे कौन सा बोन है। पहले ये कौन सा बोन है बच्चों, इसका नाम क्या है? इसका नाम है फीमर। दूसरा ये पतला वाला है, देखो एरो किसको पॉइंट कर रहा है, पतले वाले को, कौन सा है? फिब्यूला। पतला वाला कौन सा है? फिब्यूला। मोटा वाला कौन सा है? टीबिया। फिर टार्सल्स, फिर मेटाटार्सल्स और फिर फैलेंजेस। क्लियर ना? ठीक है। अच्छा, और एक चीज नोटिस करना, देखो छोटे छोटे पॉइंट्स बता रहा हूं, एमसीक्यू के लिए काम आएंगे, ध्यान में रखना। अगर आप टिबिया और फिबुला को ध्यान से देखो, कौन पतला? फिबुला पतला कि टिबिया पतला? फिबुला एकदम fine, fibula is fine, fine, fibula से फाइन ऐसे याद रखो, पतला है। तो वेट बेयरिंग, आपके बॉडी का वजन कौन ले रहा है, टिबिया या फिबुला? क्या लगता है? फिबुला को देख के उसकी लायकी लग रही क्या आपको, उसकी औकात लग रही है वजन उठाने की? फिबुला की औकात ही नहीं वजन उठाने की, ठीक है। आपके बॉडी का जो मेन वेट बेयरिंग है वो आपका फीमर और टिबिया करता है। कौन करता है? फीमर तो ऑब्वियसली करेगा ना यार, सबसे बड़ी बोन है ये, सबसे मोटी बोन है, तो करेगी, सवाल ही नहीं पैदा होता, ये तो आपकी वेट बेयरिंग करेगी। लेकिन आपके बॉडी का जो लोअर, ये जो है पूरा ये टिबिया, लोअर बॉडी में एक ही बोन है जो ढंग से मजबूत और मतलब आपके पूरे बॉडी का वजन ले रही है, है कि नहीं बच्चा लोग? यस। मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं फिबुला के बारे में। अगर कोई ऐसा पेशेंट समझो, जैसे आप आगे जाके आप समझो आप ऑर्थोपेडिक सर्जरी वगैरह करते हो, मास्टर्स है ना, एमएस वगैरह करते हो ऑर्थोपेडिक्स में, अगर आपके पास कोई पेशेंट आता है जिसका समझो जबड़ा टूट गया पूरा, रोड एक्सीडेंट में उसका जॉ मैंडिबल टूट गया, रिकंस्ट्रक्शन करना है आपको सर्जरी, तो आप उसकी बॉडी में से उसके फिब्यूला का पार्ट लेकर रिकंस्ट्रक्शन कर सकते हो। क्यों? क्योंकि फिब्यूला निकालने से उसकी बॉडी की वेट बेयरिंग पे बहुत ड्रास्टिक असर नहीं पड़ेगा, समझ रहे हो? और फिब्यूला पतली बोन है ना, तो उसको लेके, अ, उसको ये करके थोड़ा सा मतलब रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी के लिए यूज किया जाता है। कई केसेस आपको ऐसे देखने मिलेंगे।
चलो, तो कुछ कुछ एक्स्ट्रा चीजें ऐसे बता रहा हूं कि ध्यान में रखना, आगे काम आएंगी, मजा आएगा। ओके, अब हम लोग आते हैं गर्डल, गर्डल की थोड़ी सी बात करते हैं। अपर लिम्ब के गर्डल को मैंने क्या बोला था? Shoulder girdle. The technical name is pectoral girdle. क्या नाम है? Pectoral girdle. NCERT क्या बोलती है इसके बारे में? चलो, तो अपर वाला जो है आपका पेक्टोरल गर्डल है, लोअर वाला क्या है? पेल्विक गर्डल है। मैंने यहां पे आपको लिखवाया हुआ है। शोल्डर गर्डल को हम लोग क्या नाम से जानते हैं? Pectoral girdle. आप सबने अजय देवगन को देखा होगा मूवीज में, उसने इधर बड़ा सा टैटू बनाया, देखा है चेस्ट के ऊपर, देखा है सबने? ये जो मसल यहां पे होती है ना, ये आपकी चेस्ट की जो मसल होती है ना, इसको बोलते हैं पेक्टोरालिस मेजर मसल। कौन सा बोलते हैं? Pectoralis major muscle. तो ये पेक्टोरल रीजन है आपका, ये पूरा जो रीजन है क्या है? ये पेक्टोरल रीजन है, ठीक है। इसलिए इसको, इस एरिया को, इसको क्या बोलते हैं अपन? पेक्टोरल गर्डल बोलते हैं। क्या ये बात समझ में आई एवरीबॉडी? तो अपर लिम्ब की गर्डल का नाम क्या है? पेक्टोरल गर्डल। लोअर लिम्ब की गर्डल का नाम क्या है? पेल्विक गर्डल। ये अटैच करते हैं आपके अपेंडेजेस को एक्सियल स्केलेटन से। तो आर्टिकुलेशन, आर्टिकुलेशन का मतलब जॉइंट फॉर्मेशन। आर्टिकुलेशन का मतलब क्या है? आर्टिकुलेशन का मीनिंग क्या लिखेंगे बच्चों? Joint formation. Pectoral is for joining the upper limb with your axial skeleton. Pelvic is for joining the lower limb with the axial skeleton. Okay, ठीक है। हर गर्डल में दो पार्ट्स होते हैं, राइट और लेफ्ट। पेक्टोरल गर्डल में ईच हाफ, ध्यान से सुनना, each half of pectoral girdle consist of two bones. कौन से दो बोन? क्लाविकल एंड स्कैपुला। कौन से दो बोन्स बच्चों? Repeat, clavicle and scapula. Already बताया मैंने, राइट? और मैंने दोनों के दूसरे नाम भी आपको बता दिए जो यहां NCERT में नहीं लिखे हुए हैं, बट आप लिख के रखेंगे। स्कैपुला, दूसरा नाम क्या बोला मैंने? Shoulder blade. Actually shoulder blade technically scapula के एंड को, यानी उसकी साइड को, उसकी शार्प साइड जो है ना, उसको बोलते हैं, इसलिए ब्लेड, ब्लेड वर्ड यूज करते हैं। पूरे स्कैपुला को आप शोल्डर ब्लेड नहीं बोलोगे, पूरे स्कैपुला को आप विंग बोन बोल सकते हो, ठीक है ना। छोटी छोटी टेक्निकल चीजों पे ध्यान देना। और क्लाविकल को तो मैंने बता दिया, आप कॉलर बोन बोलते हो।
या फिर ब्यूटी बोन भी बोलते हो, ठीक है। तो ये क्लाविकल और स्कैपुला मिलकर क्या बनाते हैं? पेक्टोरल गर्डल बनाते हैं। क्या स्कैपुला कैसा दिखता है? Scapula is triangular flat bone, it is a triangular, triangular shape है, वो तो दिख रहा ही है अपने को ऑब्वियसली। स्कैपुला का फोटो यहाँ पर उन्होंने बहुत क्लियरली नहीं दिया हुआ है स्कैपुला का फोटो, मैं आपको दिखाता हूँ डिटेल में, ठीक है। It is triangular flat bone, it is situated in dorsal part. ये बताया मैंने, ये जो पीछे का पार्ट है ये डोर्सल है, आगे का क्या है? वेंट्रल। पीछे क्या है? डोर्सल, आगे क्या है बच्चों? वेंट्रल। तो स्कैपुला कहाँ है? पीछे के आगे है। जैसे तुम्हारा स्टर्नम वेंट्रल है, स्टर्नम तुम्हारा वेंट्रल है, वर्टिब्रल कॉलम डोर्सल है। स्कैपुला किधर है? पीछे के आगे? पीछे है, तो इसीलिए डोर्सल। समझ में आया? It is located in the dorsal part of the thorax. इसका जो लेंथ है स्कैपुला का, बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन है बच्चों, डायरेक्ट पूछेगा। It is located between the ribs number 2 to 7, जहां पर आपकी सेकेंड रिब चालू होती है वहां से लेके स्कैपुला का लेंथ कहां से, नंबर 2 से लेके नंबर 7 तक जाता है स्कैपुला। ध्यान से सुनना, स्कैपुला कहां से कहां जाता है बच्चों? Rib number 2 to 7, second to seventh rib के बीच में लेंथ होती है स्कैपुला की। ये मार्क करके रखो, बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पॉइंट है, ठीक है। The dorsal flat triangular body of the scapula has a slightly elevated ridge. Ridge का मतलब एक, अ, उस बोन में से ना एक ऊपर से उठा हुआ ऐसा एक पोर्शन है, ठीक है, छोटा सा एलिवेशन होता है। जैसे कि अगर समझो ये, ये बोन है और उसके अंदर एक ऐसा ऊपर एक उठा हुआ एक पोर्शन, जैसे आप फील करोगे उंगली से तो फील होगा, ठीक है ना। That elevated ridge projects out slightly in the form of the acromion process. क्या नाम होता है? Acromion process. Now please understand, ये सारी चीजें यहां पर डिटेल में लिखी हुई है थियोरेटिकली, बट इसका आपको फोटो नहीं दिख रहा है आपके, आ, क्या बोलते हैं NCERT में। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको फोटो नहीं दिख रहा है। दिख रहा है क्या फोटो? मतलब डिटेल्स बनाई है, कहीं दिख रहा है एक्रोमियन ड्रॉ किया हुआ? नहीं ना। अप्रिशिएट करो स्कैपुला का फोटो, ध्यान से देखो और समझो कहां पर क्या है। देखो, ठीक है, मैं इसको ऐसे कर देता हूं। हाँ, तो स्कैपुला का पीछे का ये पोर्शन है, ये पीछे डोर्सल है ये तुम्हारा, ठीक है ना, ये पूरा। अब इसके एक एंड से यहां पे एक छोटा सा रिज, ये एक प्रोजेक्शन दिख रहा है, ऐसा टिचकी निकली हुई दिख रहा है, ये पूरी, ये जो मैंने अभी बनाई रेड में, ये वाला पार्ट दिख रहा है सबको। This is called acromion process. क्या बोलते हैं इसको?
एक्रोमियन प्रोसेस। तो NCERT में सिर्फ लिखा हुआ है, डायग्राम ड्रॉ करके ऐसा दिखाया नहीं उन्होंने कि एक्रोमियन किधर है। तुमको मैं ये फोटो इसलिए दिखा रहा हूं, ध्यान से देखो जरा, ठीक है ना। तो कोई आपको पूछेगा कि स्कैपुला का एक्रोमियन कहाँ है, तो आप बोलोगे एक्रोमियन प्रोसेस ये रहा, ये देखो, ये, ये है एक्रोमियन प्रोसेस। अच्छा ठीक है, ये नीचे जो बोन जा रही लंबी वाली, ये कौन सी तुम्हारी ह्यूमरस, ये क्या है, ह्यूमरस है। ये आगे जो बोन है, ये जो तुमको काजू जैसी दिख रही होगी, कैश्यूनट जैसी, ये क्या है, ये तुम्हारी क्लाविकल है। ये क्या है आगे, ये क्या है, क्लाविकल है, है ना। तो नोट करो कि क्लाविकल जाके टच होता है किससे, क्लाविकल जाके टच हो जाता है आपके स्कैपुला से, और फिर ह्यूमरस आके उसके ऊपर अटैच हो जाता है। तो आगे क्लाविकल है, पीछे स्कैपुला है, ये दोनों मिले और साइड से इधर ह्यूमरस आया, तब जाके आपका ये शोल्डर जॉइंट तैयार हुआ। क्लियर हुई बात, बोलो हाँ या ना? यस। तो ये जो गर्डल है, क्लाविकल प्लस स्कैपुला का कॉम्बिनेशन है, इसने जगह दिया आपके ह्यूमरस को कि भाई तू इधर आके आर्टिकुलेट कर ले, यानी जॉइंट बना ले, और फिर तेरा शोल्डर जॉइंट जो है वो तैयार हो जाएगा। ऐसा फंडा है। आई होप काफी क्लैरिटी के साथ समझ में आया होगा। Same diagram you can see here also, I will zoom in for you, see same thing you can see here, you all can appreciate this, है ना। सॉरी कहां गया, हम्म। तो पेक्टोरल गर्डल में दो चीजें हो गई, all those things, yes. Acromion process, clavicle articulates with the acromion process, है ना। और एक्रोमियन प्रोसेस के जस्ट नीचे एक खड्डा है, एक ऐसी कैविटी है, ध्यान से देखना क्या लिखा है, मैं अपना ये कैमरा हटाता हूं, क्या लिखा है पढ़ो। Below the acromion process there is a depression. Depression का मतलब खड्डा, एक कैविटी। डिप्रेशन का मतलब क्या है, एक खड्डा है, एक कैविटी है, जिसका नाम है ग्लेनॉइड कैविटी। क्या नाम है बच्चों, क्या नाम है, ग्लेनॉइड कैविटी, जिसके अंदर जाके कौन बैठेगा, जिसके अंदर जाके बैठेगा ह्यूमरस का हेड। ह्यूमरस का हेड जाके बैठेगा तो कौन सा जॉइंट बनेगा, शोल्डर जॉइंट बनेगा। मैंने सीधे सीधे NCERT के लाइंस ही लेके वो बनाया हुआ है, बट जस्ट दैट उसमें फोटोग्राफ्स वगैरह ज्यादा हैं, डिटेल्ड है, तो आपको अच्छे से समझेगा। देखो क्या बोलता है, below the acromion there is a depression called glenoid cavity which articulates with the head of the humerus. So glenoid cavity articulates with the head of the humerus to form shoulder joint. Clear हो गई बात?
कोई डाउट, कोई सवाल? Glenoid cavity is part of which bone? ये एमसीक्यू में आएगा। ग्लिनॉइड कैविटी किस बोन में? स्कैपुला में है, क्लाविकल में है कि ह्यूमरस में है? ग्लिनॉइड कैविटी एक खड्डा है, ये खड्डा किस बोन का हिस्सा है, किस बोन में पाया जाता है? तो आंसर क्या है? Glenoid cavity is part of scapula. कौन से बोन में बच्चों? स्कैपुला में। स्कैपुला में एक छोटू सा खड्डा है जिसके अंदर देखो ये ऐसा है, ये तुम्हारा स्कैपुला बोन का छोटा सा खड्डा है, डिप्रेशन, और ये तुम्हारे ह्यूमरस का हेड है, गोल ऐसा, ये जाके ऐसा बैठ जाएगा, समझा? तो ये जॉइंट बन गया। अब ये इसके अंदर ऐसे घूमेगा, ऐसे ऊपर जाएगा, ऐसे नीचे जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका शोल्डर जॉइंट। क्लियर हुई बात? बोलो हाँ या ना। अच्छा, what type of joint is it, can you all imagine? तुम्हारा ह्यूमरस का हेड गोल है और यहां पे एक छोटा सा खड्डा है, तो क्या मैं बोलूं ये बॉल एंड सॉकेट टाइप का जॉइंट है? Will it make sense, yes और no? Yes, ball and socket type का जॉइंट है। तो कोई आपको पूछेगा कि शोल्डर जॉइंट कौन से टाइप का जॉइंट है, तो आप बोलेंगे, आप बोलोगे बॉल एंड सॉकेट टाइप का जॉइंट है। क्लियर? बढ़िया, ठीक है। क्लाविकल के बारे में उन्होंने बोला है कि अच्छा clavicle has two curvatures. Clavicle ऐसा होता है ना, एस शेप बोन होता है, अभी दिखाया आपको मैंने कई बार, ये देखो ये ना ऐसा एस शेप है ना, ठीक है, उसको कॉलर बोन भी कहते हैं। It has two curvatures, it has two curvatures, of course it is पतला बोन, ठीक है। अ, कराटे चॉप मारेगा अगर आपको कोई ऐसा ब्रूसली जैसा इधर ऐसा, तो क्या टूटेगा? कॉलर बोन टूटेगा ना, ये वाला है कि नहीं? पिक्चरों में दिखाते हैं ना हीरो ऐसा मारते हैं, ये बोन टूटता है, ठीक है। Okay, then you have obviously it is called the collar bone, ठीक है। पेल्विक गर्डल में दो कॉक्सल बोन्स होते हैं। पेल्विक गर्डल में क्या होता है? दो coxal bones, one on each side, एक राइट साइड पे एक लेफ्ट साइड पे। ध्यान से सुनना, pelvic girdle consist of two coxal bones, each of right and left. Each coxal bone is actually formed by fusion of three different bones. Which ones? Ilium, ischium and pubis. कौन से तीन बोन्स है बच्चों? रिपीट करेंगे, इलियम, इस्चियम एंड प्यूबिस। अच्छा, अब ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है, ध्यान से सुनना। मैंने आपको क्या बोला था कि पेल्विक गर्डल में टोटल बोन कितने हैं? दो, एक राइट पे एक लेफ्ट पे, ठीक है। मतलब कि ये एक सिंगल बोन ये रहा, ये एक पूरा एक सिंगल बोन है, ध्यान से सुनो, ये एक पूरा का पूरा सिंगल बोन है। क्लियर? आप बोलोगे ठीक है, ये पूरा एक सिंगल बोन है। ये सिंगल एक अकेला बोन एक्चुअली ओरिजिनली कितने बोन था ये? तीन। कौन से कौन से तीन? ऊपर से इलियम, फिर नीचे प्यूबिस, फिर नीचे इशियम। ऐसा सीक्वेंस समझना, ilium pubis ischium, ilium ischium pubis ऐसा बोलते हैं हम लोग, इलियम इशियम प्यूबिस बोलने में आसान होता है, ठीक है ना। ये तीनों बोन फ्यूज होकर एक सिंगल बोन बोन बन जाते हैं, जिसका नाम हम लोगों ने बोला कॉक्सल बोन। समझ में आया? तो कोई पूछेगा कि पेल्विक गर्डल में बोन कितने, तो आप बोलोगे दो। बोन का नाम क्या है? Right coxal bone, left coxal bone. समझा? Each coxal bone is made by fusion of three different bones. Which ones? Ilium, ischium and pubis. Yes और नो? वहां पे कार्पल और कार्पेल में कंफ्यूजन है ना। देखो बायो की यही तो ब्यूटी है, हाँ, छोटी छोटी चीजें नोट करते जाना। कार्पेल और कार्पेल में कंफ्यूजन था पहले, हम्म, यहां पर भी है। Ilium is bone of pelvic girdle. Ilium is actually originally a bone of pelvic girdle. Spelling note करना, I L I U M, मिला? Ilium is part of small intestine. Spelling note करना, स्पेलिंग नोट किया, I L E U M. इतने में वो आपको कंफ्यूज कर देगा, एक वर्ड में, एक, एक अल्फाबेट में, ilium I L I U M और ilium I L E U M, फर्क समझ में आ रहा है? यस। मैं आपको ना एंड में जब अपना सिलेबस पूरा सब हो जाएगा तो एंड में एक लिस्ट ऑफ टर्म्स बना के दूंगा, जैसे रेनिन, रेनिन, दो रेनिन होते हैं बायो में, जैसे इंसुलिन, इनुलिन, ये अलग होते हैं, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। इलियम, इलियम, थायमीन, थायामीन, ये भी क्या करवाया मैंने। विटामिन बी वन को थायामाइन बोलते हैं और डीएनए के नाइट्रोजन बेस को थायमीन बोलते हैं। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं, ठीक है ना। तो इनको आप मतलब एंड में फोकस इनके ऊपर कर सकते हो। चलो मैं नोट कराते जाता हूं ताकि आप रीड करते वक्त आपका रिवीजन होता रहे बच्चों। ओके, तो each coxal bone is formed by three parts, that is ilium, ischium, pubis. Yes, एक एक करके इसको समझते हैं डिटेल में, अगेन पिक्चर्स के साथ में। पेल्विक गर्डल में दो बोन्स है, कॉक्सल बोन बोल लो या हिप बोन बोल लो, ठीक है। वैसे इनको इनोमिनेट बोन भी बोलते हैं, ये थोड़ा ज्यादा हो गया, ठीक है, यहां पे नहीं दिया है। क्या है? इलियम, इशियम और प्यूबिस से मिलाकर बने हुए।
और इनके ऊपर भी एक कैविटी होती है जिसका नाम है एसिटाब्यूलम। जैसे शोल्डर गर्डल में स्कैपुला के अंदर एक कैविटी थी जिसका नाम था ग्लेनॉइड कैविटी, ठीक उसी तरह पेल्विक गर्डल में भी एक कैविटी है जिसका नाम है एसिटाब्यूलम। क्या नाम है? रिपीट करेंगे, क्या नाम है? एसिटाब्यूलम। यहां पर जो ग्लेनॉइड कैविटी थी उसके अंदर कौन सा बोन आके फिट हो रहा था? ह्यूमरस। नीचे जो एसिटाब्यूलम है उसके अंदर कौन सा बोन आके फिट हो रहा है? फीमर, यानी कि आपका थाई का बोन। क्या आपको पैरेलल बातें समझ में आ रही है? अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब के बीच में कंपैरिजन समझ में आ रहा है? बोलो हाँ या ना। So you have acetabulum which is the cavity जहां पर थाई बोन यानी कि आपकी फीमर आके आर्टिकुलेट हो जाती है। The two halves of the pelvic girdle meet ventrally to form the pubic symphysis. Again, ventral का मतलब आगे या पीछे? वेंट्रल का मतलब क्या है, आगे या पीछे? क्या लगता है? प्यूबिक ये वर्ड, अब ये प्यूबिक ये वर्ड कहां से आता है? देखो, इलियम, इशियम और प्यूबिस, तीन बोन थे, तो ये जो प्यूबिस है इससे आ गया प्यूबिक, पहली बात तो। अच्छा, can you see this entire structure? ध्यान से देखना बच्चों, ये जो पूरा स्ट्रक्चर बना इसमें पीछे से ऐसी बोन आ रही है, पीछे ये बड़ी हाथी का कान जैसी जो ये बोन है, ठीक है, और यही बोन ऐसे पूरी घूम के आगे आ रही है और एक वॉश बेसिन जैसा स्ट्रक्चर बना, दिख रहा है? Can you see that? Three dimension में एक पूरा ये वॉश बेसिन जैसा स्ट्रक्चर बन गया जो अंदर से ऐसा हॉलो है, खाली है, और पीछे क्या है आपका, ये, ये पीछे ये आपका सेक्रम है, है ना, ये आपके वर्टिब्रल कॉलम का पार्ट है, ये आपकी टेल बोन है ना, कॉकिक्स, याद है ये सबको मैंने करवाया था लास्ट टाइम, कॉकिक्स और सेक्रम, ठीक है। और आगे क्या है, आगे ये पार्ट क्या है आपका, प्यूबिक सिम्फाइसिस है, और इसमें जो ये ग्रे कलर का दिख रहा है ना, ये है कार्टिलेज, ये क्या है, प्यूबिक सिम्फाइसिस का फाइब्रस कार्टिलेज। अच्छा मुझे ये बताओ, अगर बोन टू बोन टच होता तो मजबूती ज्यादा होती, हाँ कि ना? बोन टू बोन सीधा जॉइंट होता तो मजबूती ज्यादा होती, अरे यस और नो? लेकिन आपको क्या मूवमेंट मिलती, क्या फ्लेक्सिबिलिटी मिलती क्या? दो हड्डी अगर साथ में आ गई तो मजबूती मिलेगी, लेकिन फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाएगी। तो क्या किया उन्होंने, देखो नेचर ने कितना ब्यूटीफुली बनाया है। अभी यू विल अप्रिशिएट इट कि प्यूबिक सिम्फाइसिस का रेलेवेंस क्या है। प्यूबिक सिम्फाइसिस यहां पे आया, fibrous cartilage, it allows for slight flexibility, slight movement. आपके प्यूबिक एरिया मतलब जो पेल्विक एरिया उसका स्लाइट मूवमेंट जो है वो अलाउ करता है। तभी वो रणबीर कपूर बदतमीज दिल वाला स्टेप कर पाता है ना, pelvic movement has to be flexible, है कि नहीं?
A more important thing is in females. Can you think of it? Think of this way. आप ये पूरा स्ट्रक्चर इमेजिन करो कि इसके अंदर आपका क्या रहेगा, सॉफ्ट टिश्यू, यूट्रस रहेगा फीमेल का, रहेगा कि नहीं रहेगा? तो बच्चे को जब फीटस ग्रो हो रहा है अंदर, बॉडी के अंदर ग्रो हो रहा है, तो पूरी एरिया है, पूरा का पूरा एरिया है जहां, जहां जिसके अंदर क्या हो रहा है, फीटस की ग्रोथ हो रही है, बेबी की ग्रोथ हो रही है अंदर, यस और नो, एम्ब्रियो की ग्रोथ हो रही है, हाँ। और धीरे धीरे जैसे जैसे वो बड़ा होगा, तो यू ऑल हैव सीन ना, for a pregnant female if you observe from outside, her stomach gradually from first month to nine month goes on increasing in size, yes. तो स्ट्रेच होगा कि नहीं होगा, ये पूरा होगा कि नहीं होगा? तो फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए कि नहीं चाहिए, specially in case of female चाहिए ना? आप बोलोगे हाँ सही बात है। और during the process of child birth, आपने ये सुना होगा हमेशा, सब लोगों ने ये फन फैक्ट्स में पढ़ा होगा कि चाइल्ड बर्थ के वक्त पेन, लेबर पेन बहुत होता है फीमेल को, है ना। एक लेडी को अगर चाइल्ड डिलीवर करना है, पेन होता है। क्यों होता है पेन? क्योंकि ये जो दो बोन है ना, इसका जो कार्टिलेज है ये पूरा स्ट्रेच हो जाता है, पूरा का पूरा क्या हो जाता है, ये ऐसे स्ट्रेच होता है। क्यों? क्योंकि ये जो बोन है ये ऐसी है, ठीक है, और ये पूरी ऑलमोस्ट ऐसे खुल जाती है ताकि बच्चे का जो हेड है वो बाहर आ सके। Can you imagine that? तो प्यूबिक सिम्फाइसिस का रेलेवेंस समझ में आया बच्चों? एमसीक्यू के पॉइंट में वो क्या पूछेगा, which of the following joints या which of the following parts are important for the functioning of parturition और child birth? Answer is pubic symphysis. क्या ये बात आपके भेजे में गई? बोलो हाँ या ना। ठीक है, तो यहां पर फाइब्रस कार्टिलेज में मैं यहां पर लिख रहा हूं इट फैसिलिटेट्स, ध्यान से सुनना, it facilitates in females, it facilitates means makes easy child birth, जिसका बायोलॉजिकल टर्म क्या है बच्चों? पार्चुरिशन। बायोलॉजिकल टर्म क्या है? Parturition is called child birth. Am I very clear? Yes, okay. तो यहां तक आपका कंप्लीट होता है मेन पार्ट ऑफ स्केलेटन। सारे बोन्स की हमने बात कर ली, हमने एक्सियल स्केलेटन की बात कर ली, हमने अपेंडिकुलर स्केलेटन की बात यहां पे कंप्लीट कर ली। अब नेक्स्ट सेक्शन पे जाएंगे, दैट इज जॉइंट्स।